दोस्तों टाइटल में तो आपने पढ़ ही लिया होगा, आज हम डी लिंक का राउटर है जो, जिसको हम देसी भाषा में बोलते हैं वाईफाई। इसकी दोस्तों हम आज Unboxing करेंगे। इसका मॉडल नंबर है Dir825। नमस्कार दोस्तों, मेरे rakshit gyan यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। सबसे पहले मेरा वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। यह है डी लिंक का राउटर। दोस्तों ये आपको थ्री ईयर वारंटी के साथ मिलेगा। ये डुअल बैंडविड्थ पे काम करता है। स्पीड इसकी ac 1200 है। Ethernet port, quality service, USB port और डब्ल्यू पी एस का इसमें फंक्शन रहेगा दोस्तों। जो सामने में फीचर थे दोस्तों वही इसमें पीछे में भी लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। दोस्तों पैकिंग इसका बहुत बढ़िया है, बढ़िया फिनिशिंग से इसको पैक किया है और इसमें रेट भी नीचे में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी इसको हम ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के लिए दोस्तों हमें कटर की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही पतला पॉलीथीन है इसमें। ये दोस्तों हम ओपन कर रहे हैं। ये दोस्तों साइड से ओपन होता है। अभी इसको हम बाहर निकालेंगे। इसमें दोस्तों एक कार्ड है, इसमें इसका वाईफाई पासवर्ड लिखा हुआ है और सीरियल नंबर लिखा हुआ है। ये इसका दोस्तों वारंटी कार्ड है। ये दोस्तों इसका यूज़र मैनुअल है, इसमें आप इसका फंक्शनिंग देख सकते हैं। ये प्रोडक्ट सेटअप का जो भी कुछ आपको देखना है इसमें देख सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी इसको सेटअप करने के लिए। अभी हम इसका Unboxing कर रहे हैं। ये इसका दोस्तों एडेप्टर है, इसमें वोट लिखा हुआ है दोस्तों। ये दोस्तों हमारा वाईफाई है, डी लिंक का राउटर। ये इसमें चार एंटीना आते हैं दोस्तों। मुझे तो दोस्तों ये देखने में राउटर बहुत बढ़िया लगा, बहुत बढ़िया डिज़ाइन दिया है इसका डी लिंक ने। यहाँ भी डी लिंक लिखा हुआ है। चलिए अभी इसके एंटीनों को थोड़ा खड़ा कर देते हैं।
अभी ये रेडी हो चुका है दोस्तों। दोस्तों इसके पीछे में देखते हैं, ये ऑन ऑफ स्विच है दोस्तों, इसको हम पीछे से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसमें पावर अडेप्टर लगेगा, हम आपको दिखाते हैं कैसे लगता है। नेक्स्ट ये दोस्तों यूएसबी है। दोस्तों ये येलो कलर का है जो वैन पोर्ट है, वन टू थ्री फोर, ये लैन पोर्ट है। इसके नीचे में सीरियल नंबर वगैरह लिखे हुए हैं। अभी इसको करते हैं साइड और बॉक्स में देखते हैं। एक लैन केबल आती है दोस्तों इसके साथ में। एक साइड से हम इसको सिस्टम में लगाएंगे और दूसरी साइड से हम इसको राउटर में लगाएंगे। लीजिए राउटर में लगा के दिखाता हूँ आपको, ये ऐसे लगेगा दोस्तों। दूसरी साइड से हम इसको Computer में लगाएंगे। दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।